सो हाय एवरीवन, आज हम लोग एक अनदर क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो कि स्ट्रीम एपीआई का है। अगर आप इंटरव्यू दे रहे हो तो गाइस मैं इस बात का दावा कर सकता हूं कि अगर स्ट्रीम एपीआई से आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, तो there is a 80% chances कि आपको ग्रुप बाय ही पूछा जाएगा। क्योंकि पर्सनली मैं जो ऑब्जर्व किया हूँ, लगभग मैंने बहुत सारे इंटरव्यू दिए हैं, ठीक है, उसमें से मोस्टली टाइम ग्रुप बाय के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेट सपोज आपको लिस्ट ऑफ अ स्टूडेंट दिए हुए हैं, ठीक है, और लिस्ट ऑफ अ स्टूडेंट में से आपको उसका कुछ एट्रीब्यूट दिए रहेंगे। लेट सपोज उस रोल नंबर है या क्लास है या सेक्शन दिया हुआ है, तो सेक्शन वाइज आप कैसे you know filter कर सकते हो स्ट्रीम एपीआई का यूज करके। तो सिमिलरली हम लोग यहाँ पे एक क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि बहुत ही आपको हेल्प होने वाला है, और मोस्ट प्रोबेबली कि नेक्स्ट टाइम जब स्ट्रीम एपीआई से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो आप इसका आंसर दे पाओगे। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं, सीखते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम यहाँ पे क्या कर रखे हैं, मैं आपको कोड को मैं लिख रखा हूँ, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप इस कोड को लेना चाहते हो तो मैं दे दूंगा लिंक डिस्क्रिप्शन में। दूसरी चीज़, आपको बेसिकली क्या करना है, सिंपल एक क्लास क्रिएट कर लेना है। क्लास क्रिएट करने के बाद जो भी आप एट्रीब्यूट देना चाहते हैं, लेट सपोज कि मेरे पास आ, मैंने बहुत सारे, क्योंकि इस पे मैं बहुत सारी वीडियोस बनाऊंगा, ठीक है, तो आ, इसलिए मैं बहुत सारे एट्रीब्यूट ले रखा हूँ ताकि मैं और भी स्ट्रीम एपीआई का जो भी और भी मेथड्स वगैरह हैं उस पर मैं बना सकूँ वीडियो, और इंटरव्यू में बेसिकली जो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस पर मैं बनाऊँ। तो यार यहाँ पे एक चीज़ देखो कि मैं स्टूडेंट का ID, first name, last name, age, gender, department name, joining join date, city, rank, ये सारा चीज़ मैं बना लिया हूँ। उसके बाद बेसिकली आपको क्या करना है, एक सिंपल सा कंस्ट्रक्टर बना लेना है, ठीक है, सारे you know attribute का यूज करके। उसके बाद बेसिकली आपको सिंपल सा एक uh, क्या करना है, कंस्ट्रक्टर uh, सारे आई मीन सारे वेरिएबल का यूज करके आपको सिंपल सा गेटर सेटर जनरेट कर लेना है। तो गेटर सेटर मैं जनरेट कर रखा हूँ, और उसके बाद आप डिस्प्ले कराना चाहते हैं कंसोल पे, तो अब इसलिए डिस्प्ले कराना चाहते हैं तो आप टू स्ट्रिंग मेथड भी बना लेना, ठीक है। उसके बाद सिंपली आप एक मेन मेथड बना लेना। मेन मेथड में आपको क्या करना है, एक बेसिक सा लिस्ट क्रिएट करना है जो कि हार्ड कोडेड वैल्यू यहाँ पे आपको ऐड करना है, because कि यहाँ पे हम लोग डीबी वगैरह यूज नहीं कर रहे हैं, डेवलपमेंट पे नहीं सीख रहे हैं, बेसिक कोड जावा है। तो यार इसको सिंपली क्या करेंगे, एक लिस्ट ऑफ स्टूडेंट बना लिया हूँ, ठीक है। तो इस लिस्ट ऑफ स्टूडेंट में बेसिकली मैं सारे स्टूडेंट ऐड कर दिया हूँ जिसमें हमारा आईडी है, ठीक है, देन उसका नेम है, लास्ट नेम है, एंड then as है, मेल मेल है, ठीक है, उसके बाद डिपार्टमेंट है, okay, I mean male means gender, ठीक है, एंड then after आपका ज्वाइनिंग ईयर है, सिटी है एंड रैंक है। तो इसी में से हम लोग क्या करने वाले हैं, फिल्टर करने वाले हैं। तो अगर आपको ग्रुप वाइज लेट सपोज कि स्टूडेंट दिया हुआ है, ठीक है, इस स्टूडेंट में से आपको बोलता है इंटरव्यूअर कि आप मेरे को डिपार्टमेंट वाइज डेटा स्टूडेंट, जितने स्टूडेंट है ना उस स्टूडेंट का लिस्ट ऑफ स्टूडेंट को डिपार्टमेंट वाइज फिल्टर करके मुझे दो। तो आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो? सिंपल सा, बहुत सिंपल लॉजिक है, ठीक है। आपको एक बेसिकली क्या कर लेना है, आपको एक मैप क्रिएट कर लेना है। मैप जो होगा आपका एक स्ट्रिंग हुआ, ठीक है, जो कि स्ट्रिंग में क्या आपका स्टोर, आपका डिपार्टमेंट का नेम, ठीक है, and then list of a student, कितने नंबर ऑफ, कितने नंबर ऑफ अ स्टूडेंट आपका उस डिपार्टमेंट में बिलोंग करता है। तो सिंपल सा लॉजिक है। उसके बाद आपको लिस्ट पे क्या करना है, स्ट्रीम चलाना है, तो list dot stream and then उसके बाद जैसे हम स्ट्रीम के बाद हम लोग ग्रुप बाई करते हैं तो हम लोग डेटा को कलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग इस पर कोई और ऑपरेशन नहीं कर रहे, सिंपली कलेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको कलेक्ट यूज करके एंड then then उसके बाद कलेक्टर्स के अंदर ये ग्रुप बाई फंक्शन अवेलेबल होता है। तो आपको क्या कर लेना है, simply collect of collectors dot group by use करके एंड then यहाँ पे आपको जो भी एंटिटी होता है, I mean entity means कि आपका जो क्लास होता है, I mean list of a student जैसे हो गया, ठीक है, तो उसका यूज करना है। तो यहाँ पे मैं मेथड रेफरेंस का यूज कर रहा हूँ, तो मेथड रेफरेंस आप नहीं यूज करना चाहते हो तो student dot get department name भी कर सकते हैं, बट मेथड रेफरेंस अलाउड है, I mean आप यूज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। तो student of and then get department name वो कर दिया हूँ। तो गेट डिपार्टमेंट नेम, तो जो भी डिपार्टमेंट नेम से रिलेटेड डेटा होगा, I mean एक डिपार्टमेंट से रिलेटेड डेटा होगा वो कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सिंपली मैं क्या किया हूँ, इसको एस आउट कर दिया हूँ students group by the department name. आपको लेट सपोज आप आ, किसी और चीज़ से you know group by करना चाहते हो, सिटी से ग्रुप बाई करना चाहते हो, इतने बंदे you know Delhi से बिलोंग करते हैं, तो आप सिंपली यहाँ पे वो सारी चीज़, I mean ये यहाँ पे क्या करना है, गेट सिटी का आप call, I mean not get city, या या गेट सिटी होगा क्योंकि गेटर इसका गेट सिटी होगा, तो गेट सिटी यूज कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे यूज कर रखा हूँ गेट डिपार्टमेंट, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिस्प्ले कर सकते हैं और इसको जब रन करोगे आप, ठीक है, नॉर्मली, तो आप यहाँ पे देख पाओगे, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। So student group by the department name, और यहाँ पे अब इसका फील्ड डेटा देखोगे तो इंजीनियरिंग में आपको, I mean electronics engineering में आपका उसका एम्प्लॉई का आईडी है, I mean student है जो भी है। तो यहाँ पे कुछ भी कर सकते हो, ग्रुप डेटा डिपार्टमेंट हम्म आईडी है उसका सेवन है, एंड then first name उसका Arun and last name, I mean जितने भी डिपार्टमेंट नेम इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के बंदे हैं, ठीक है, तो वो एक लिस्ट में स्टोर हो जाएगा। एंड then अब इस लिस्ट के बाहर जाओगे, ठीक है, तो इंस्ट्रूमेंटल इंजीनियरिंग, ठीक है, जो कि स्ट्रिंग है, इंस्ट्रूमेंटल इंजीनियरिंग में जितने स्टूडेंट है उसका लिस्ट बन जाएगा। तो आप देख सकते हो इंस्ट्रूमेंटल में ये सारे लिस्ट है, एंड then फिर बायोटेक का है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, फिर मैकेनिकल का है, इस तरीके से। तो ग्रुप वाइज गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। होप सो कि इस वीडियो समझ में आया होगा। तो आप इस डेटा पे प्रैक्टिस कर सकते हो, आप you know different different method group by eighty percent, eighty to ninety percent chances है कि आपसे ग्रुप बाय ही पूछा जाएगा। तो देखो यार, आप इस चीज़ को वीडियो को देख के और सिर्फ आप सोचोगे कि आप वहाँ पे कोड लिखो, क्योंकि इसका जो है ना आपको सिर्फ वर्बली नहीं पूछते हैं, वो लोग कोड लिखवाते हैं। तो आप अगर इंटरव्यू दे रहे हो तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि आपको पूरा लाइन बाई लाइन कोड लिखवाएंगे इसका। तो आप एक दो बार प्रैक्टिस कर लेना list of stream of collect and collectors of collectors का यूज करके, ठीक है, ग्रुपिंग बाय एंड then जो भी आपका डेटा होता है और उस पर मेथड चला देना। तो इस तरीके से आप इसको ग्रुप बाय का यूज करके डेटा फिल्टर कर सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को आप एक बार प्रैक्टिस कर लेना। Okay, thank you so much guys, thanks for watching, bye bye, have a nice day.